गोरिगाव वनंपरी शीत्र अंतरगत पिन के पार गोरिगाव जंगल से गुजरनी वाली रेलवी लाइन के समीब अचानक बाग ने हमला बोल दिया इस घटना में घायल हो गया है घटना 27 जून को सुबह 7 बजे के दोरान सामने आई घायल का नाम जाना टोला निवासी शाम सुन्टक के उमरे 55 वर्ष बताया गया है उपचार के लिए घायल को नागपुर मेडिकल कॉलिज में रेफर कर दिया गया है इस घटना से पिंड के पार गोरे गाव जाना टोला कना टोला कटंगी ग्रामों के किसान तथा खेत मजदूरों में दहशत निर्मान हो गई है क्योंकि ये शेत्र उपर औट ग्राम को सट कर हैं, बतादे कि घोटी ग्राम पंचयत अंतरगट, जाना टूला ग्राम आता है इस ग्राम के शाम सुंटक के तथा ग्राम से तीन्शार विक्ती बक्रियों के लिए टहनिया लाने के लिए जंगल में गए थे इसे शेत्र से गोंधिया वर्सा रेलवे लाइन गुजरती है ये शेत्र पिंड के पार गुरे गाउ के बीच में है ठीक इसी परिसर में कटंगी जलाशाय का घना जंगल है जब शाम सुन्टक के टहनिया तोड़ रहा था तब ही बाग ने हमला बोल दिया घटना में सुन्टक के घायल हो गया है घटना की जानकारी निर्देश में आते ही साथियों ने जोर जोर से शोर मचा कर बाग को भगा दिया जानकारी मिलते ही वन विभाग की टीम घटना सतर पर पहुची तथा घायल कुपचार हित्यु ग्रामन एस्पितार में रेफर करवाया गया है ग्रामेन एस्पिताल गोरे गाव में भरती किया गया है जहाँ पर प्राथमें कुपचार के बाद गोन्य मेडिकल कॉलेज रेफर कर आगी कुपचार के लिए गायल सुन टक्के को रवाना किया गया है आपके अपने चैनल ब्येस क्राइम इंडिया नियूस की खबर सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले